जय हिंद दोस्तों, welcome back to another video. आज की Video में हम डिस्कस करने वाले हैं brake system के कुछ फॉल्ट के क्वेश्चन, maintainans के क्वेश्चन, ब्रेक रिलेटेड सारे क्वेश्चन हैं। वो सीपी नागरा और बीआरओ vehicle mechanic के जितने भी क्वेश्चन होंगे और उसमें थ्योरी जो इंपॉर्टेंट होगी तो वो डिस्कस करेंगे इस Video में। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, अगर brake system के अंदर कोई फॉल्ट आता है तो उसका कोई रीज़न रहता है उसके पीछे, ठीक है, और उसका उपचार किस प्रकार से होता है। तो हम देख, मेन जो हमारा फोकस रहेगा वो रीज़न पर रहेगा कि कारण क्या रहता है कि जिसकी वजह से brake system में फेलियर उसमें उत्पन्न होते हैं, maintainans करने की जरूरत पड़ती है उसको। तो सबसे पहला देखिए कि ब्रेक लगाने पे गाड़ी एक तरफ खींची जाती है, ठीक है, vehicle pull to one side when brake are applied. तो इसका पहला रीज़न क्या होगा कि ब्रेक लाइनिंग में तेल, ब्रेक लाइनिंग है उस पर तेल या ग्रीस आ जाता है, ठीक है। वो ग्रीस किस वजह से आ जाता है, कोई लीकेज होगी उसके अंदर ब्रेकिंग सिस्टम के अंदर, तो उसकी वजह से ब्रेक लाइनिंग पर तेल आ जाता है, उसकी वजह से क्या होता है कि गाड़ी एक तरफ खींची जाती है। सेकंड रीज़न है कि ब्रेक शू पर, ब्रेक शू का ठीक प्रकार से एडजस्ट ना होना, उसकी वजह से ऐसा होता है। तीसरा रीज़न है कि ब्रेक बैक प्ले का लूज होना, तो उसकी वजह से हो सकता है ये, तो उसको जो लूज है नट उसको टाइट करना, ठीक है। ब्रेक बैक प्ले के नट बोल्ट को अच्छे प्रकार से एक्सल के साथ टाइट करें। तो ये आपको पता होना चाहिए, जब भी आपको बोलता हूँ कि वो कहाँ पे फिट होता है नट, ये आपसे पूछ लिया जाता है, तो आपको पूरी थ्योरी पढ़नी है, ठीक है। चौथा जो रीज़न है वो है लूज व्हील बेरिंग, उसकी वजह से गाड़ी क्या होती, गाड़ी के अंदर क्या होता है, ब्रेक लगाने पे गाड़ी एक तरफ खींच जाती है। पांचवा जो रीज़न है वो है टायर में हवा कम होती है। अगर आगे के टायरों में किसी में भी हवा कम होगी तो गाड़ी एक तरफ खींची जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट जो इसमें फॉल्ट आता है कि एक पहिए का पकड़ा जाना, मतलब जकड़ा जाना, एक पहिया जाम हो जाना। तो इसका रीज़न क्या होता है कि wheel brake shoe return spring का ढीला पड़ जाना या टूट जाना, उसकी वजह से होता है। दूसरा रीज़न होगा कि ब्रेक पिन का टाइट हो जाना। तीसरा रीज़न होगा ब्रेक शू ठीक प्रकार से एडजस्ट नहीं किया जाए गया हो। चौथा रीज़न है कि हब, हब वेयरिंग का ढीला हो जाना। पांचवा रीज़न है कि ब्रेक लाइन का बंद हो जाना। नेक्स्ट देखते हैं कि नेक्स्ट जो फॉल्ट है वो है दोष ब्रेक का पकड़ जाना, ब्रेकिंग ब्लीडिंग, ठीक है। इसका कारण क्या होगा, ब्रेक शू का ढील ठीक प्रकार से काम न करना, मास्टर सिलेंडर और व्हील सिलेंडर के स्प्रिंग का कमजोर पड़ना, ब्रेक ऑयल में किसी और तेल का मिल जाना, जो ब्रेकिंग ऑयल है वो फॉल्टी हो जाना, मतलब दूषित हो जाना, ब्रेक शू स्प्रिंग का टूट जाना या कमज़ोर हो पड़ना। पांचवा जो रीजन है इसका है वो मास्टर सिलेंडर में लगी पोर्ट का बंद हो जाना। छठा जो रीजन है ब्रेक पाइप का मुड़ जाना या थोड़ा कम बंद हो जाना।
नेक्स्ट देखते हैं, देखिए अब हमारे पास है ब्रेक दोष, कारण और उपचार। ब्रेक लाइनिंग घिस जाती है तो हमें क्या करना चाहिए, ब्रेक लाइनिंग एडजस्ट करें, ज़्यादा घिस जाने पर उसे बदले। मास्टर सिलेंडर में ब्रेक ऑयल का कम होना तो उसको उसको रिफिल करें, ठीक है। हाइड्रोलिक सिस्टम में हवा का भर जाना, अगर हवा भर गई है हाइड्रोलिक सिस्टम के अंदर तो हमें वो जब पैडल पे पैर रखेगा ड्राइवर तो उसे स्पंजी महसूस होगा वो, ठीक है। ब्रेक इतने एफिशिएंस एफिशिएंट नहीं रहेंगे ब्रेक लगाने में। तो हाइड्रोलिक सिस्टम में ब्लीडिंग करना, ब्लीडिंग कैसे कहते हैं, हवा को निकालने को ब्लीडिंग कहते हैं। चौथा जो रीजन है वो है ब्रेक ऑयल का लीक होना। ब्रेक ऑयल कहीं से लीक हो रहा है तो उसको रिपेयर करना, उसको व्हील सिलेंडर और मास्टर सिलेंडर की वॉशर चेक करें, लीक होने पर बदल उसको बदल दें। ब्रेक शू का ठीक प्रकार से एडजस्ट ना होना, ब्रेक शू को ठीक एडजस्ट करना। नेक्स्ट कारण है रोड स्प्रिंग का खराब होना, ठीक है। रोड स्प्रिंग की आई टूट जाना, क्लैंप्स का ढीला हो जाना, यू बोल्ट का ढीला हो जाना, तो उसको सबको सेट करना, ठीक है। और सातवां रीजन है कि ब्रेक लाइनिंग का ठीक ना होना, तो उसको सेटअप करना, ब्रेक लाइनिंग अगर ख़राब हो चुकी है उससे बदलनी चाहिए। ब्रेक ड्रम का घिस जाना या उसमें लाइनें पड़ जाना, तो ब्रेक ड्रम को टर्न करवाएँ या नया बदलें। नेक्स्ट हमारे पास फॉल्ट है ब्रेक पैडल का धीरे धीरे बैठ जाना या स्पंजी हो जाना। तो आपकी आपको बताया स्पंजी क्यों होता है, क्योंकि हाइड्रोलिक सिस्टम में हवा आ जाती है, उसकी वजह से उसको ब्लीड करना, ब्लीड हवा निकालना उसकी, ठीक है। फिर नेक्स्ट रीजन है दूसरा कि ब्रेक ऑयल ख़राब किस्म का होगा, मतलब घटिया किस्म का या लो ग्रेड का आपने ब्रेक ऑयल यूज़ किया है तो उसकी वजह से हो सकता है कि वो एफिशिएंट ना रहे brake system, braking system. Next जो रीज़न है कि ब्रेक शू का ठीक प्रकार एडजस्ट ना होना, तो उसको ठीक एडजस्ट करना। देखिए नेक्स्ट जो फॉल्ट है कि ब्रेक पेडल में प्ले का ज़्यादा होना और गाड़ी का दूर जाके रुकना, ठीक है। तो इसका कारण क्या हो सकता है कि ब्रेक पेडल में प्ले ज़्यादा हो जाना। दूसरा रीज़न है कि ब्रेक शू का ठीक प्रकार एडजस्ट ना होना। तीसरा रीज़न है कि ब्रेक शू लाइनिंग का ठीक ना होना। चौथा रीज़न है कि ब्रेक शू पर तेल या ग्रीस आ जाना, ठीक है। पांचवा रीज़न है कि ब्रेक लाइनिंग का ड्रम के साथ पूरी तरह कनेक्ट ना होना। छठा रीज़न है कि ठीक क्वालिटी का ब्रेक ऑयल इस्तेमाल ना करना। नेक्स्ट जो फॉल्ट है कि ब्रेक लगा लगाते समय ब्रेकों से आवाज़ आना, ठीक है, नॉइसी ब्रेक है तो उसका कारण क्या हो सकता है कि ब्रेक प्लेट का मुड़ जाना, ठीक है। नेक्स्ट रीजन है कि ब्रेक प्लेट, पहला रीजन है ब्रेक प्लेट का मुड़ जाना, दूसरा रीजन है कि ब्रेक शू का मुड़ जाना या टेढ़ा हो जाना, तीसरा रीजन है कि लाइनिंग का गंदा हो जाना, चौथा रीजन है कि ब्रेक लाइनिंग की रिविटों का ढीला हो जाना, पांचवा रीजन है कि ब्रेक ड्रम का खराब हो जाना, ठीक है।
नेक्स्ट, एयर प्रेशर सिस्टम में ब्रेकों के दोष व उनके कारण। देखिए, सबसे पहला है कि ब्रेक का ठीक तरह से न लगना, मतलब पहला पहला है कि ब्रेक का ठीक तरह से लगना, ठीक है। टैंक में हवा कम होना, टैंक में हवा भरें, टैंक में हवा कम है तो हवा भरें। ब्रेकों को ठीक तरह एडजस्ट करें, केम और स्लेक एडजस्टर को लुब्रिकेंट करें। ब्रेक लाइनिंग घिस गई हो तो लाइनिंग बदलें, ठीक है। ब्रेक का धीरे धीरे लगना, सबसे पहला जो रीज़न है कि ब्रेक का ठीक तरह से न लगना, ठीक है। दूसरा है कि ब्रेक का धीरे धीरे लगना, अगर ब्रेक धीरे धीरे लग रहा है तो ब्रेक ब्रेकें एडजस्ट करें, एडजस्ट करें और लिंकेज को लुब्रिकेट करें। दूसरा है कि brake system में एयर प्रेशर का कम होना, ब्रेक वॉल्व का डिलीवरी प्रेशर कम होना, एयर प्रेशर का पाइप से वाल्व से या ब्रेक चैम्बर से लीक होना, ब्रेक होज का या पाइप का बंद हो जाना, ठीक है। देखिए ये कौन सा ब्रेक है हमारे पास, एयर प्रेशर सिस्टम में ब्रेकों के दोष, ठीक है। Brake fault in air pressure system, जो एयर प्रेशर वाले ब्रेक होते हैं उनके अंदर ये दोष होते हैं इस प्रकार के। तीसरा जो है कि ब्रेकों का न लगना, ब्रेक एडजस्ट करें, लुब्रिकेंट करें, ब्रेक वॉल्व रिलीज पोजीशन में जल्द वापस नहीं आता तो उसकी वजह से होता है पाइपलाइन बंद होना या लीकेज होना। देखिए चौथा है कि रीजन हमारे पास ब्रेकों का न लगना, ठीक है। brake system के अंदर एयर प्रेशर का न होना, पाइपों का टूट जाना या लीक होना, ब्रेक वॉल्व का काम न करना, स्टॉप लाइट स्विच या ब्रेक चैम्बर डायफ्राम डायफ्राम का लीक होना, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास क्या है, ये इसके अंदर ये पांचवा फॉल्ट है हमारे पास कि ब्रेकों का ल, ब्रेक लगाने के बाद छूटना नहीं, ब्रेक वहीं पर जाम होना, मतलब कि ब्रेक शू का ड्रम के अंदर पकड़ जाना, ब्रेक वॉल्व की सेटिंग खराब होना, एयर पाइप का बैंड होना, ब्रेक शू रिटर्न स्प्रिंग का कमज़ोर पड़ जाना या टूट जाना। छठा जो इसमें कारण है, फॉल्ट है, वो है कि एयर प्रेशर गेज का पूरा न बढ़ पाना। तो इसका रीज़न होगा कि एयर प्रेशर गेज का ठीक तरह काम न करना, पाइप में से प्रेशर का लीक हो जाना, एयर टैंक के डेनकॉक का लीक होना या प्लग का लीक होना, कंप्रेसर के घिस जाने पर ठीक तरह काम न करना। सातवां जो फॉल्ट है कि एयर प्रेशर का धीरे धीरे कम हो जाना, ठीक है। आठवां फॉल्ट है कि एयर प्रेशर का आवश्यकता से अधिक भर जाना। नौवां इसमें फॉल्ट है एयर प्रेशर का इंजन बड़ा करने पर जल्दी गिर जाता है, ठीक है। एयर प्रेशर का इंजन बड़ा करने पर जल्दी गिर जाता है। ब्रेक वॉल्व का लीक होना, अनलोडर वॉल्व की एडजस्टमेंट खराब होना, सेफ्टी वॉल्व का लीक होना, पाइप का होज का लीक होना, कंप्रेसर के आउटलेट वॉल्व का लीक होना। नेक्स्ट देखिए, अब क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हैं। अशोका लेलैंड गाड़ियों में ब्रेक शू एडजस्टर की कौन सी किस्म प्रयोग की जाती है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर क्या होगा? Serrated wheel, crank type, wedge type, snail या केम टाइप। तो इसका सही आंसर होगा वेज टाइप। दूसरा क्वेश्चन है कि ब्रेक लाइनिंग निम्न में से किससे बनी होती है? फाइबर से, एस्बेस्टस से, सिरामिक से या रबड़ से? तो इसका सही आंसर क्या होगा? एस्बेस्टस से। नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं, ब्रेक ड्रम किस धातु से बना होता है? तो ब्रेक ड्रम किस धातु से बना होता है? पहला ऑप्शन है aluminium, steel, cast iron, plastic. तो इसका सही आंसर होगा कास्ट आयरन से ब्रेक ड्रम बना होता है। चौथा क्वेश्चन है, वैक्यूम सर्वो ब्रेक में मास्टर सिलेंडर को किसकी सहायता से ऑपरेट किया जाता है? पहला ऑप्शन है वैक्यूम, दूसरा ऑप्शन है कंप्रेस्ड एयर, तीसरा ऑप्शन है जल, चौथा ऑप्शन है हाइड्रोजन। तो इसका सही आंसर क्या होगा? वैक्यूम। पांचवा क्वेश्चन है हमारे पास, टाटा की गाड़ियों में निम्न में से कौन सा ब्रेक शू एडजस्टर प्रयोग किया जाता है? पहला ऑप्शन है क्रैंक टाइप, दूसरा ऑप्शन है वेज टाइप, वेज टाइप, तीसरा ऑप्शन है हमारे पास स्नेल व केम टाइप, चौथा ऑप्शन है श्रेडेड टाइप। तो इसका सही आंसर होगा क्रैंक टाइप। छठा क्वेश्चन है कि air pressure assisted hydraulic brake में ब्रेक लगाने के लिए निम्न में से किसका प्रयोग किया जाता है? पहला क्वेश्चन, पहला ऑप्शन है हमारे पास कंप्रेस्ड एयर, दूसरा ऑप्शन है हाइड्रोजन, तीसरा ऑप्शन है वैक्यूम, चौथा ऑप्शन है जल। तो इसका सही आंसर क्या होगा? कंप्रेस्ड एयर का प्रयोग किया जाता है। सातवां क्वेश्चन है हमारे पास कि ब्रेक डिजाइन करते समय निम्न में से किस बात का ध्यान रखना चाहिए? सातवां क्वेश्चन है हमारे पास। तो इसमें पहला ऑप्शन हमारे पास रिटार्डेशन पॉइंट, बी, दूसरा ऑप्शन है लो डिस्ट्रीब्यूशन, सी, ए और बी दोनों, या डी ऑप्शन होगा रेडिएटर। तो इसका सही आंसर होगा सी, ए और बी दोनों, रिटार्डेशन पॉइंट और लो डिस्ट्रीब्यूटर दोनों बातों का ध्यान रखना चाहिए हमें। आठवां क्वेश्चन है कि मास्टर सिलेंडर का पिस्टन किस धातु का बना होता है? Low cast, low carbon steel, aluminium, high carbon steel या कॉपर का? तो इसका सही आंसर होगा एल्यूमिनियम का। नौवां क्वेश्चन है हमारे पास, यदि ब्रेक एफिशिएंसी 30% है तो ब्रेक की कंडीशन कैसी होगी? खराब ब्रेक, ठीक ब्रेक, अच्छी ब्रेक, बहुत ही अच्छी ब्रेक। तो इसका सही आंसर होगा खराब ब्रेक, ठीक है, ऑप्शन ए। ब्रेक शू की आकृति कैसी होती है? अर्ध गोलाकार, गोलाकार, षटकोण, आयताकार। तो इसका ऑप्शन ए अष्ट अर्ध गोलाकार, ठीक है। ग्यारहवा क्वेश्चन है हमारे पास कि brake system में निम्न में से किसका प्रयोग किया जाता है जिसकी, जिससे टैंक के अंदर आवश्यकता से अधिक कंप्रेस्ड एयर ना हो। पहला ऑप्शन हमारे पास brake shoe, piston, air bottle या गवर्नर। तो इसका सही आंसर होगा गवर्नर। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, चलती गाड़ी ब्रेक लगाने पर कितने समय में रुकती है? यह निम्न में से किस बातों पर डिपेंड करता है? गाड़ी की स्पीड पे, टायर की कंडीशन पे, या इंजन की ब्रेकिंग फोर्स, या ऑप्शन डी ये सभी पर, इन सभी बातों पर। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी इन सभी बातों पर। गाड़ी की स्पीड पे भी डिपेंड करेगा, टायर की कंडीशन पे भी डिपेंड करेगा और इंजन की ब्रेकिंग फोर्स पे भी डिपेंड करेगा कि कितनी फोर्स से आपने वो ब्रेक लगाया है, ठीक है। टाटा गाड़ियों में एयर कंप्रेसर किससे ड्राइव लेते हैं, लेता है? फ्रंट एक्सल से, रियर एक्सल से, इंजन की केम शाफ्ट से या गियर बॉक्स से। तो इसका सही आंसर होगा इंजन की केम शाफ्ट से एयर कंप्रेसर ड्राइव लेता है, ठीक है। चौथा चौदहवा क्वेश्चन है हमारे पास, छोटी गाड़ियों में निम्न में से कौन सा ब्रेक शू एडजस्टर प्रयोग किया जाता है? Option A wedge type, snail व कैप केम टाइप या श्रेडेड व्हील या क्रैंक टाइप। तो इसका सही आंसर होगा स्नेल व केम टाइप। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास कि मास्टर सिलेंडर में ब्रेक फ्लूइड भरते समय कितनी जगह छोड़ देनी चाहिए? तो इसका सही आंसर क्या होगा? चार एम एम, छः एम एम, बारह एम एम या बाईस चौबीस एम एम। तो इसका सही आंसर होगा वो ऑप्शन बी, छः एम एम की जगह छोड़नी चाहिए। गाड़ी में पार्किंग ब्रेक कितनी तरह से फिट किए जाते हैं? एक, दो, तीन या चार। पार्किंग ब्रेक होता है वो दो, ठीक है। गाड़ी में पार्किंग ब्रेक कितनी तरह से फिट किया जाता है? दो तरह से। देखिए, चलती गाड़ी को ब्रेक लगाकर रोकते हैं तो निम्न बातों पर ध्यान करता है, निम्न बातों पर ध्यान रखना चाहिए। पहला, कितने प्रेशर के साथ ब्रेक लाइनिंग ड्रम के साथ रगड़ रही है, गाड़ी के ऊपर या पहियों के ऊपर कितना वजन है, किन बातों पर निर्भर करती है, टायरों का साइज पे भी निर्भर करती है, ठीक है, ब्रेक लगाने, ब्रेक ड्रम डायामीटर पे, ठीक है, ब्रेकिंग सरफेस के अंदर को कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन, मतलब उसके फ्रिक्शन लाइनिंग है जो उस पर भी डिपेंड करेगा। सड़क और टायर के बीच में जो कॉन्टैक्ट होता है उस पर भी डिपेंड करेगा फ्रिक्शन उन दोनों के बीच में, ठीक है। तो ये इन बातों पे गाड़ी का जो ब्रेक है वो निर्भर करता है उसकी एफिशिएंसी। हाइड्रोलिक ब्रेक के कुछ पार्ट्स हैं, उनको पढ़ के जाना आपको कि ब्रेक पेडल होता है उसमें मेन, ठीक है। ब्रेक पेडल के बाद में क्या होता है, मास्टर सिलेंडर उसका मुखिया होता है, जो सभी जो ब्रेक होते हैं उनको अंदर एक साथ पावर का डिस्ट्रीब्यूट करता है, एक साथ में ब्रेक लगाता है। पुश, पुश रोड होगी उसके अंदर, व्हील सिलेंडर होंगे, ठीक है। साधारणतः पर पैर द्वारा अगर पेडल पर 20 से 40, मतलब जो ये कह रहा है कि हाइड्रोलिक सिद्धांत पे कार्य करता है, यह है पास्कल के सिद्धांत पे कार्य करता है। आपसे पूछ लिया जाए कि हाइड्रोलिक ब्रेक सिद्धांत क्या है, पास्कल के, पास्कल, पास्कल का जो सिद्धांत है ना वही हाइड्रोलिक सिद्धांत है, ठीक है, हाइड्रोलिक ब्रेक का। इसके अंदर चलती गाड़ी को रोक लिए, रोकने के लिए साधारणतः पेडल पर 20 से 40 किलो केजी का प्रेशर दिया जाता है। अब इस प्रेशर को चारों पहियों तक डिस्ट्रीब्यूट बराबर पहुंचाया जाता है। कौन करता है? Master cylinder. नेक्स्ट है कि हाइड्रोलिक brake system की विशेषताएं। इसमें कोई लीकेज जॉइंट, लिंकेज जॉइंट या राइज आदि ब्रेक शू नहीं लगे रहते, इसलिए यह सिस्टम साफ और साधारण है। इस सिस्टम के द्वारा चारों पहियों पर बराबर ब्रेकिंग प्रभाव डाला जाता है। गाड़ी को रोकने के लिए ड्राइवर को कम जोर लगाना पड़ता है, ठीक है, ज़्यादा पावर नहीं लगानी पड़ती। इसमें घिसने वाले पार्ट कम होते हैं। इस सिस्टम में छोटी मोटी घिसावट स्वयं एडजस्ट होती है। इस सिस्टम में के द्वारा व्हील सिलेंडर बड़े या छोटे लगाकर आग, अगले पहिए में ज़्यादा ब्रेकिंग प्रभाव और पिछले पहिए में कम ब्रेकिंग प्रभाव डाला जा सकता है। हाइड्रोलिक brake system की कुछ मतलब उसमें फॉल्ट क्या हो सकता है, एरर क्या हो सकते हैं कि ब्रेक पाइप या व्हील सिलेंडर वॉशर के लीकेज होने पर सिस्टम फेल हो सकता है पूरा ही, ठीक है। दूसरा है कि मैकेनिकल सिस्टम की तुलना में इसमें इसको ज़्यादा देखभाल की ज़रूरत पड़ती है। हाइड्रोलिक ब्रेक के कुछ मुख्य भाग master cylinder, wheel cylinder, brake pedal और brake line, brake drum. Next देखिए एमसीक्यूज अटेम्प्ट करते हैं। कौन सा ब्रेक एक पहिए के ब्रेक खराब होने की दिशा दशा में भी अन्य पहियों पर कार्य करता है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी मैकेनिकल ब्रेक होता है। वो क्या करता है कि जब अगर एक पहिए में वो खराब हो गया तो अन्य पहियों में वर्किंग करेगा, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन है कि मैकेनिकल ब्रेक के पार्ट हैं, मैकेनिकल ब्रेक के कौन कौन से पार्ट हैं? ब्रेक ड्रम भी है, ब्रेक शू भी है, ब्रेक लाइनिंग भी है। तो इसका सही आंसर होगा उपरोक्त सभी, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, डिस्क ब्रेक में क्या होता है? डिस्क ब्रेक में डिस्क होती है, फ्रिक्शन प्लेट होती है, सही है, कैलिपर होता है, उपरोक्त सभी होते हैं, ठीक है। चौथा क्वेश्चन है कि डिस्क ब्रेक में कितने फिक्स्ड पैड होते हैं? ऑप्शन ए एक, दो, तीन, चार, तो इसका सही आंसर होगा बी, दो होते हैं, दो फिक्स्ड फिक्स्ड पैड होते हैं डिस्क ब्रेक में। पांचवा क्वेश्चन है कि डिस्क ब्रेक में एडजस्टमेंट किसके द्वारा होता है? Option A fixed pad, hydraulic wheel या कैलिपर या इनमें से कोई नहीं। तो कैलिपर द्वारा डिस्क ब्रेक में एडजस्टमेंट किया जाता है। छठा क्वेश्चन है कि पहाड़ी इलाकों में किस ब्रेक का प्रयोग करना सबसे अच्छा है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? एग्जॉस्ट ब्रेक, ठीक है, एग्जॉस्ट ब्रेक का यूज करते हैं पहाड़ी इलाकों में, इसका उपयोग अच्छा होगा। वाहन पार्किंग के समय किस ब्रेक का उपयोग किया जाता है? तो आपको पता ही है, वाहन पार्किंग समय हम क्या करते हैं कि हैंड ब्रेक का यूज करते हैं। आठवां क्वेश्चन है कि वैक्यूम सर्वो सिस्टम का कौन सा भाग है? एग्जॉस्टर है, ब्रेक वैक्यूम रिजर्वोयर है, C option brake vacuum servo, D option उपरोक्त सभी। तो इसका सही आंसर होगा उपरोक्त सभी। नौवां क्वेश्चन है कि ब्रेक फ्लूइड या ब्रेक ऑयल किस ब्रेक में जा प्रयोग किया जाता है? Exhaust brake, hydraulic brake, disc brake या मैकेनिकल ब्रेक। तो इसका सही आंसर होगा हाइड्रोलिक ब्रेक में। दसवां क्वेश्चन है कि किस brake system में छोटी मोटी घिसावट व स्वयं एडजस्ट होती है? हाइड्रोलिक, इसकी घिसावट में छोटी मोटी घिसावट है वो स्वयं ही एडजस्ट हो जाती है हाइड्रोलिक सिस्टम में। ग्यारहवां क्वेश्चन है कि मास्टर सिलेंडर में मुख्यतः कितने द्रव चैम्बर होते हैं? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन दो, ठीक है, दो होते चैम्बर। पिस्टन मास्टर सिलेंडर के किस चैम्बर में लगा होता है? तो इसका सही आंसर होगा कंप्रेशन चैम्बर में। फ्लूइड मास्टर सिलेंडर में के किस चैम्बर में होता है? फ्लूइड मास्टर सिलेंडर के किस चैम्बर में होता है? ऑप्शन ए करेक्ट होगा हमारे पास कि फ्लूइड रिजर्वोयर में होता है। चौदह क्वेश्चन है कि टेंडम मास्टर सिलेंडर में कितने पिस्टन होते हैं? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, दो होते हैं। पंद्रहवा क्वेश्चन है कि ब्रेक लाइनिंग का घर्षण गुणांक कितना होना चाहिए? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी 0.4 घर्षण गुणांक ब्रेक लाइनिंग का होना चाहिए। सोलह क्वेश्चन है कि ब्रेक लाइनिंग कितना ताप सह सहन कर सकता है? तो इसका सही आंसर होगा 450 डिग्री तक तापमान सहन कर सकता है। सत्रहवां क्वेश्चन है हमारे पास, कारों में सामान्यतः किस प्रकार के ब्रेक का प्रयोग किया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा हाइड्रोलिक ब्रेक का सामान्यतः प्रयोग किया जाता है। मोटरसाइकिल व दोपहिया वाहन में किस प्रकार का ब्रेक का प्रयोग किया जाता है? तो उसका ऑप्शन सही होगा ऑप्शन बी मैकेनिकल ब्रेक, ठीक है। उन्नीसवां क्वेश्चन है हमारे पास, आधुनिक कारों में किस प्रकार का ब्रेक का प्रयोग किया जाता है? तो इसका सही आंसर क्या होगा?
इंटरनल एक्सपेंडेड या डिस्क ब्रेक या शू एक्सपेंडेड। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी, इंटरनल एक्सपेंडिंग और डिस्क ब्रेक भी यूज करते हैं और शू एक्सपेंडिंग का भी यूज करते हैं, तो ऑप्शन डी इसका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वाहन पार्किंग के समय किस ब्रेक का उपयोग किया जाता है? जैसा कि आपको पता है कि इमरजेंसी ब्रेक, हैंड ब्रेक एक ही होता है, तो उसका सही आंसर होगा इमरजेंसी और हैंड ब्रेक का यूज किया जाता है, ठीक है, ए और बी दोनों। मैकेनिकल ब्रेक का दूसरा नाम क्या है? कंपनसेटिंग ब्रेक, ठीक है। बाईसवां क्वेश्चन है कि हाइड्रोलिक ब्रेक में किस फ्लूइड का प्रयोग किया जाता है? तो ब्रेक फ्लूइड का प्रयोग किया जाता है। किस ब्रेक में मास्टर सिलेंडर का प्रयोग किया जाता है? तो इसका सही आंसर हाइड्रोलिक सिस्टम होता है, हाइड्रोलिक ब्रेक होता है, उसके अंदर मास्टर सिलेंडर का प्रयोग किया जाता है, ब्रेक मास्टर सिलेंडर का प्रयोग किया जाता है। चौबीसवां क्वेश्चन है कि एयर ब्रेक में किसका प्रयोग किया जाता है? एयर brake system में, एयर brake system में तो इसमें कंप्रेस्ड एयर का यूज किया जाता है। मास्टर सिलेंडर का कार्य निम्न में से क्या है? इसका सही आंसर क्या होगा कि पानी का प्रेशर बनना, हवा का प्रेशर बनाना, ब्रेक ऑयल का प्रेशर बनाना, तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, ब्रेक ऑयल का प्रेशर बनाना। छब्बीसवां क्वेश्चन है कि क्या परेशानी होने पर एयर ब्लीड किया जाता है? मैकेनिकल ब्रेक से हवा निकालना, देखिए ये गलत है, हाइड्रोलिक ब्रेक से हवा निकालना बी ऑप्शन सही है, ठीक है, पानी नहीं निकालते इसमें, ऑप्शन बी करेक्ट है इसका। सत्ताईसवां क्वेश्चन है कि निम्न में से सर्वो ब्रेक का भाग है। सर्वो ब्रेक का भाग रोस्टर नहीं है, डस्टर नहीं है, बूस्टर नहीं है, रोटर है इसका, ठीक है। सर्वो ब्रेक का भाग बूस्टर है और रोटर है, रोटर, ठीक है, बूस्टर, हाँ इसका सही आंसर होगा बूस्टर होगा, ठीक है। निम्न में सर्वो ब्रेक का भाग है बूस्टर। डी ओ। अट्ठाईसवां क्वेश्चन है हमारे पास कि निम्न में से ब्रेक का दोष क्या है? ब्रेक कम लगना, ब्रेक लग, लगे रहना, ठीक है, ब्रेक लगने पर आवाज़ करना, उपरोक्त सभी, तो इसका उपरोक्त सभी इसके फॉल्ट है। उनतीसवां क्वेश्चन है ब्रेक में दोष का मुख्य कारण क्या हो सकता है? ब्रेक शू लाइनिंग घिस जाना, ब्रेक लाइनिंग पर चिकनाई होना, ब्रेक पेडल फ्री प्ले अधिक होना, तो उसका सही है ऑप्शन डी, ये तीनों ही इसके फॉल्ट के रीजन है, ठीक है। ब्रेक में आवाज़ होने पर निम्न में से क्या कारण हो सकता है कि ब्रेक प्लेट टेढ़ी होना, ब्रेक शू टेढ़ा होना, ब्रेक ड्रम खराब होना, उपरोक्त सभी, डी ऑप्शन सही है इसका। इकतीसवां क्वेश्चन है कि किस प्रकार की गाड़ियों में डिस्क ब्रेक का प्रयोग किया जाता है? आधुनिक कारों में, इसका सही आंसर होगा आधुनिक कारों में। ब्रेक का लगा रह जाना क्या कहलाता है? तो इसका सही आंसर होगा ब्रेक ग्रेविंग, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ब्रेक का लगा रह जाना मतलब उसको वो रिटर्न नहीं होना, उसका अंदर स्प्रिंग टूटा हुआ रिलीजिंग स्प्रिंग है वो भी टूट सकता है, तो इसका सही क्या आंसर का ब्रेक ग्रेविंग।
तैंतीसवां क्वेश्चन है कि टेंडम मास्टर सिलेंडर में पिस्टन की संख्या कितनी होती है? तो दो होती है। ब्रेक की दक्षता कितनी होनी चाहिए? तो इसका क्या आंसर होगा? ऑप्शन बी पचास परसेंट होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ब्रेक लगाने पे गाड़ी का भार कहाँ किन पहियों पे स्थानांतरित हो जाता है? तो अगले पहियों पे स्थानांतरित हो जाता है। बहुत बार डिस्कस किए क्वेश्चन। छत्तीसवां क्वेश्चन है कि डिस्क ब्रेक में किसके द्वारा एडजस्टमेंट किया जाता है? तो इसका सही आंसर कैलिपर के द्वारा डिस्क ब्रेक में एडजस्टमेंट किया जाता है। ब्लीडिंग द्वारा ब्रेक प्रणाली से क्या निकाली जाती है? बहुत बार ये डिस्कस किया है कि ऑप्शन बी होगा, हवा निकाली जाती है। कि एयर ब्रेक में किसमें प्रयोग किया जाता है? कारों में, सी बी दोनों ट्रकों में। तो इसका सही आंसर है कि सी, ओ अच्छा, कारों में, सी डी दोनों ट्रकों में या रेलगाड़ी में। तो इसका सी डी दोनों सही होगा। कारों में भी होता है और मतलब ट्रकों में भी होता है और रेलगाड़ी में भी होता है एयर brake system का। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ब्रेक लाइनिंग में क्या लगा होता है? ब्रेक लाइनिंग में क्या कौन सा धातु लगा होता है? एसबेस्टस, इसका करेक्ट आंसर होगा। निम्न में से मैकेनिकल ब्रेक का कौन सा भाग है? तो ब्रेक शू भी भाग है, फलक्रम भी भाग है और ब्रेक ड्रम भी भाग है, तो उपरोक्त सभी होगा इसका। इकतालीस क्वेश्चन है, एक पहिए के ब्रेक खराब होने की दशा में भी अन्य पहियों पर भी कार्य करता है, तो ये कौन सा होगा ब्रेक? मैकेनिकल ब्रेक हमने डिस्कस भी किया था कि अगर एक पहिए में खराब हो जाए तो तीन पहियों में वो वो ब्रेक है वो वर्किंग में रहेगा। तरल पदार्थ दबाने से दबते नहीं है, यह किस प्रकार का ब्रेक में लागू होता है? तो हाइड्रोलिक ब्रेक में लागू होता है। हाइड्रोलिक फ्लूइड को प्रेशर बनाकर व्हील सिलेंडरों तक किसके द्वारा पहुंचाया जाता है? Master cylinder. इस किसके बीच में व्हील सिलेंडर को फिट किया जाता है? तो ऑप्शन सी ब्रेक शू। पैंतालीसवां क्वेश्चन है कि ड्रम ब्रेक में निम्न में से किसका प्रयोग किया जाता है? ब्रेक शू का। डिस्क ब्रेक का प्रयोग किस व्हीलों पहियों में किया जाता है? तो उसका सही आंसर क्या होगा? अगले पहियों में, पिछले पहियों में, अगले पहिए दोनों पहियों में। तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी दोनों पहियों में, अगले और पिछले दोनों में। एग्जॉस्ट ब्रेक का प्रयोग किस कार्य के लिए किया जाता है? कि इंजन की चाल की को कंट्रोल करने में, ठीक है, इमरजेंसी ब्रेक लगाने में, पार्किंग ब्रेक लगाने में। तो इसका सही आंसर क्या होगा? आप कमेंट बॉक्स में कीजिए कि एग्जॉस्ट ब्रेक का प्रयोग किस कार्य के लिए किया जाता है। इंजन की चाल को कंट्रोल करने में, इमरजेंसी ब्रेक लगाने में, पार्किंग ब्रेक लगाने में, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि ब्रेक पेडल क्यों एडजस्ट किया जाता है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? ब्रेक लगाने के लिए, कम शक्ति लगाने के लिए, मैकेनिकल लिंकेज लीवरेज प्राप्त करने के लिए। तो कम शक्ति लगाने के लिए ब्रेक पेडल एडजस्ट एडजस्ट किया जाता है, ठीक है, तो कम शक्ति लगाने के लिए। कौन सी ब्रेकिंग प्रणाली स्टीम इंजन का प्रयोग की जाती है? तो इसका सही आंसर होगा निर्वात प्रणाली में यूज की जाती थी।
हाइड्रोजन ब्रेक में हवा का क्या प्रभाव पड़ता है? तो ये वही बात है कि ब्रेक ढंग से नहीं लगते, सही तरह से नहीं लगते। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाइड्रो हाइड्रोलिक ब्रेक में प्रयोग किए जाने वाला ऑयल है, कौन सा ऑयल है? ब्रेक ऑयल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुरक्षा की दृष्टि से सबसे अच्छा ब्रेक कौन सा है? मैकेनिकल ब्रेक, क्योंकि उसमें क्या होता है कि एक अगर एक पहिए का जो ब्रेक है वो काम करे ना तो तीनों पहियों में काम करेगा मैकेनिकल जो सिस्टम है उसका। मैकेनिकल ब्रेक में कौन, मतलब मैकेनिकल ब्रेक में केम ऑपरेट होती है, होता, होता है, तो इसका सही आंसर क्या होगा? मैकेनिकल ब्रेक में वो लिंक से केम अप्रोट केम ऑपरेट होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एयर ब्लीड लगा होता है, बी ऑप्शन इसका सही होगा, व्हील सिलेंडर में लगा होता है air bleed. Hydraulic brake system में हवा निकालने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? एयर ब्लीडिंग कहते हैं। मैकेनिकल ब्रेक में ब्रेक शू ऑपरेट होता है किसके द्वारा? केम का द्वारा, ठीक है। हैंड ब्रेक में प्राय होता है, हैंड ब्रेक में प्राय कौन क्या होता है, कौन सा ब्रेक होता है? मैकेनिकल ब्रेक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ब्रेक लगता है घर्षण के कारण, तो इसका सही आंसर घर्षण के कारण। सबसे कम दूरी पर रोकने के लिए कौन सा ब्रेक उपयोग में लिया जाना चाहिए? हाइड्रोलिक ब्रेक लेकर लिया जाना लिया जाना चाहिए यूज में। बाईपास पोर्ट और इनलेट और फीड पोर्ट में सही कथन कौन सा है? बाईपास पोर्ट बड़ा होता है, इनलेट पोर्ट बड़ा होता है, दोनों बराबर होते हैं और कुछ भी हो सकता है, तो इसका सही आंसर होगा इनलेट पोर्ट है वो बड़ा होता है, ठीक है। एग्जॉस्ट ब्रेक प्रयोग होता है, तो इसका सही आंसर होगा एग्जॉस्ट ब्रेक डीजल इंजन में प्रयोग होता है। हैंड ब्रेक पर्याय प्रयोग होता है अगले फ्रंट में, पिछले में, तो इसका सही आंसर होगा पिछले में व्हील में प्रयोग होता है हैंड ब्रेक। इनमें से कौन इमरजेंसी ब्रेक है, तो इसका सही आंसर होगा हैंड ब्रेक है, वो इमरजेंसी ब्रेक है। वैक्यूम बूस्टर का कार्य क्या काम है? ब्रेक लगाना, वाहन को रोकना, वाहन की गति को कम करना, ड्राइव के एफर्ट को कम करना। तो ब्रेक वैक्यूम बूस्टर का क्या काम है? वैक्यूम बूस्टर का वो क्या करता है कि जो ड्राइवर के एफर्ट है, उसको ब्रेक लगाने का एफर्ट है उसको कम करता है, मतलब ज़्यादा जोर से नहीं लगाना पड़ेगा, सिंपली वो प्रेस करेगा तो आराम से ब्रेक लग जाएगा। वैक्यूम सर्वो ब्रेक्स में वैक्यूम उत्पन्न किया जाता है किसके द्वारा? सक्शन स्ट्रोक के द्वारा वैक्यूम उत्पन्न किया जाता है। इनमें से कौन सा ब्रेकिंग सिस्टम का रखरखाव खर्चा सबसे कम होता है? तो ऑप्शन ए हाइड्रोलिक जो ब्रेक है उसमें खर्चा कम होता है, लेकिन ज़्यादा मैक्सिमम जो एफिशिएंट होता है वो होता है मैकेनिकल ब्रेक। लास्ट क्वेश्चन सतासठवां क्वेश्चन है कि ब्रेक लाइन लाइनर लगा होता है, तो इसका सही आंसर होगा ब्रेक शू में। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक कैलिपर में कितने ब्रेक पैड लगे होते हैं? दो लगे होते हैं। ब्रेक प्ले होना चाहिए, न ज़्यादा ना कम। फ्री प्ले होना चाहिए six point six six M M से लेके बारह एम एम, ठीक है, सिक्स एम एम से बारह एम एम। जब ब्रेक लगाया जाता है तो गतिज ऊर्जा किस ऊर्जा में चेंज होती है? ऊष्मीय ऊर्जा में, ठीक है। टेंडम मास्टर सिलेंडर में दोनों हाइड्रोलिक लाइन लाइन्स एक दूसरे से जुड़े होते हैं, स्वतंत्र रूप स्वतंत्र होते हैं, ठीक है।
एक दूसरे से स्वतंत्र होते हैं। टेंडम मास्टर सिलेंडर प्रयोग करने का मुख्य कारण क्या है? सुरक्षा। टेंडम मास्टर सिलेंडर में एक सिलेंडर द्वारा ब्रेक न लगने पर दूसरे पर क्या प्रभाव पड़ता है? दूसरा काम करना नहीं, काम नहीं करता, ठीक है, बंद नहीं कर, नहीं बंद करता, ठीक है, दूसरा काम करना नहीं बंद करता, ये ऐसे पढ़ेंगे कि दूसरा काम करना बंद नहीं करता, ठीक है। ब्रेक बूस्टर का की ऊर्जा का स्रोत क्या है? वायुमंडलीय दाब और निर्वात दाब, इनटेक मैनिफोल्ड प्रेशर में अंतर, ठीक है, वायुमंडल का दाब और अंदर का जो प्रेशर होता है उनमें डिफरेंस होता है। ब्रेक बूस्टर उसके अंदर ऊर्जा का जो स्रोत होता है। Next question, when the hydraulic brake pedal is pressed by the driver and feels spongy, मतलब एक driver है वो गाड़ी चला रहा है, वो ब्रेक पे पेडल पे पेडल पर प्रेशर डालता है तो उसको स्पंजी महसूस होता है। तो वो स्पंजी किस कारण से होगा? आपको बताया कि एयर, मतलब जो ब्रेकिंग सिस्टम में एयर आ जाती है उसकी वजह से सिस्टम कंटेन एयर, इसका दूसरा ऑप्शन है वो सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास कि the brake bleeding process remove from the hydraulic brake system, मतलब क्या रिमूव करते हैं ब्लीडिंग, ब्लीडिंग सिस्टम प्रोसेस में हम एयर को रिमूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ABS function required measuring of ABS system होता है। एबीएस सिस्टम क्या होता है? आप उसकी फुल फॉर्म कमेंट बॉक्स में कीजिए, अगर आपने अच्छी तरह से पढ़ा तो आपको पता होगा कि एबीएस सिस्टम क्या होता है, इसकी फुल फॉर्म आप कमेंट बॉक्स में कीजिए। और देखिए ये बोल रहा है कि एबीएस सिस्टम होता है उसको किस चीज़ की रिक्वायरमेंट होती है ब्रेक को एफिशिएंट लगाने के लिए, टॉर्क की, प्रेशर की, कम पर कैम्बर की या व्हील रोटर की, रोटेशन की। तो नंबर ऑफ व्हील रोटेशन है उसकी उसको नॉलेज होनी चाहिए, उसकी मेजरमेंट उसको रिक्वायर होती है एबीएस सिस्टम को। Next question the condition that causes vapour lock in braking system के अंदर जब वेपर लॉक हो जाती है तो वो किस कारण से होती है? जब भी गाड़ी ओवर हीट होती है, मतलब उसका ब्रेक वो ब्रेक फ्यूल है वो ओवर हीट होता है, तो उसकी वजह से क्या होता है कि उसके अंदर वो वेपर लॉक हो जाती है, over heating of the fluid due to the frequent brake apply. बार बार अगर ब्रेक अप्लाई करने से अगर फ्लूइड ब्रेक फ्लूइड है वो ओवर हीटिंग हो जाता है, उसकी वजह से वो वेपराइज हो जाता है और एयर वो वेपर लॉक हो जाता है एयर सिस्टम वो ब्रेक सिस्टम है। During brake the brake shoe is move outward to force the linking against the, इसका सही आंसर होगा ब्रेक ड्रम के अगेंस्ट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, the service brake employed in car are generally operated by, तो इसका सही आंसर क्या होगा? मैकेनिकल, ठीक है, मैकेनिकल होगा या हाइड्रोलिक होगा, आप बताइए। सर्विस ब्रेक होता है वो हाइड्रोलिकली होता है, ठीक है, इमरजेंसी ब्रेक होता है वो सर्विस वो मैकेनिकली होता है, ठीक है। Next, next question, next question है कि वही सेम क्वेश्चन रिपीट हो गया, इसमें स्पंजी होता है वो एयर के कारण होता है।
लास्ट क्वेश्चन है हमारा आज का, the basic characteristic of a brake system is, मतलब सबसे गुणवत्ता मतलब प्रदर्शित करता है ब्रेक फ्लूइड की, वो होती है सबसे पहला बेस्ट जो ब्रेक फ्लूइड होता है उसकी जो गुणवत्ता होती है वो किसके द्वारा प्रतिष्ठित होती है। पहला ऑप्शन है ए हाई बॉइलिंग पॉइंट, मतलब अगर वो उसका टेम्परेचर सहने की क्षमता अगर ज़्यादा है, ज़्यादा टेम्परेचर जाके वो बॉयल होता है तो वो बढ़िया एक ब्रेक फ्लूइड है। दूसरा ऑप्शन है लो विस्कोसिटी, अगर उसको बहने का जो गुण है वो कम है, ठीक है, तो लो विस्कोसिटी है तो उसका सही है वो भी फ्लूइड। कंपेरेटिवली विद रबड़ और मतलब मेटल और रबड़ पार्ट है उनके साथ में उसकी मतलब संबंध अच्छा है, कंपेरेटिविटी है, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या होगा, ऑल ऑफ the above, ठीक है। ब्रेक फ्लूइड, ब्रेक सिस्टम के सारे क्वेश्चन हमने डिस्कस कर लिए हैं, इससे बाहर कुछ नहीं आएगा। और आपको थोड़ा बहुत नॉलेज होनी चाहिए कि मास्टर सिलेंडर, ठीक है, और टेंडम सिस्टम के अंदर वो भी आपको थोड़ा बहुत पढ़ना चाहिए, इसमें भी क्वेश्चन आ सकते हैं। एबीएस सिस्टम हो गया और जो डिस्कस कर लिए हैं इससे बाहर कोई नहीं आया, कुछ क्वेश्चन नहीं आने वाला ब्रेक सिस्टम से, फॉल्ट के क्वेश्चन इतने ही आने वाले हैं। धन्यवाद।